नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। मां दुर्गा के नौवीं स्वरूप मां सिद्धिदात्री की पूजा का खास महत्व है। इस दिन पूजा के साथ साथ हवन, कन्या पूजन और नौ ग्रह शांति की भी पूजा की जाती है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे कि कैसे आपको माँ सिद्धिदात्री की पूजा करनी है, कैसे कन्या पूजन की जाती है, हवन की क्या है खास विधि। इसके साथ साथ एक खास मंत्र आपको बताएंगे जिसकी जप करके आप इस दिन अपार धन की स्वामी बन सकते हैं। लेकिन उसके पहले हम जानते हैं कौन है माँ सिद्धिदात्री। भगवान शिव ने माँ सिद्धिदात्री की कृपा से आठ सिद्धियों को प्राप्त किया था। इन सिद्धियों में अणिमा, महिमा, गरिमा, लघिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, ईशित्व और वशित्व शामिल है। माता की वजह से भगवान शिव को अर्ध नारीश्वर नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि सिद्धिदात्री के कारण ही शिव जी का आधा शरीर देवी का बना था। हम आपको बताते हैं क्या है माँ सिद्धिदात्री का रूप। कमल पर विराजमान चार भुजाओं वाली माँ सिद्धिदात्री लाल साड़ी में लिपटी होती है। इनके चारों हाथ में सुदर्शन चक्र, शंख, गदा और कमल रहता है। सिर पर ऊंचा सा मुकुट और चेहरे पर मंद मुस्कान ही माँ सिद्धिदात्री की पहचान है। हम बताते हैं कि माँ का क्या है महत्व, माँ के इस रूप का क्या है खास महत्व। नवरात्रि के नौवें दिन माँ दुर्गा सिद्धिदात्री स्वरूप में पूजा की जाती है। ये सभी प्रकार की सिद्धियों को देने वाली है। इनकी पूजा और उपासना करने से समस्त मनोकामनाएं पूरी होती है और व्यक्ति को हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। नवमी के दिन अगर देवी की पूजा कर ली जाए तो व्यक्ति को सभी देवियों की पूजा का फल मिल सकता है। ये कमल पर आसीन है और केवल मानव ही नहीं बल्कि सिद्ध, गंधर्व, यक्ष, देवता और असुर सभी इनकी आराधना करते हैं। संसार में सभी वस्तुओं को सहज और सुलभता से प्राप्त करने के लिए नवरात्र के नौवें दिन इसकी पूजा की जाती है। अब हम आपको बताते हैं कि माँ सिद्धिदात्री का क्या है खास मंत्र, लेकिन उसके पहले हम जानते हैं कि आप एक खास उपाय करके, एक खास मंत्र जप करके कैसे अपार धन की स्वामी बन सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए गुलाबी कपड़ा या चौकी पर स्फटिक की श्री यंत्र स्थापित करें। नवरात्र में रोज सवेरे जल से श्री यंत्र की स्नान कराने के बाद इसे फूल अर्पित करें। दीपक जलाकर श्री यंत्र के सामने जो मंत्र मैं बता रहा हूं इसका कम से कम आपको एक से आठ बार जप करना है। मंत्र मैं बहुत धीरे से पढ़ रहा हूं, इसको चाहे तो आप लिख सकते हैं या फोटो भी खींच सकते हैं। मंत्र है श्रीम ह्रीं क्लीं एम शो ओम ह्रीं श्रीं क ए ई ल ह्रीं ह स क ह ल ह्रीं स क ल ह्रीं सोम एम क्लीं ह्रीं श्रीं। इस मंत्र का कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करना है। अगर आप इस मंत्र का जप नहीं कर सकते हैं तो आप चाहे तो श्री सुक्तम का भी जप कर सकते हैं, निश्चित रूप से आपको धन की प्राप्ति होगी। अब हम आपको बताते हैं क्या है माँ सिद्धिदात्री का विशेष मंत्र। देखिए, पूजा की शुरुआत सिद्धिदात्री की देवी स्तुति से की जाती है। देवी स्तुति है, या देवी सर्वभूतेषु माँ सिद्धिदात्री रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इसके साथ साथ माँ का जो बीज मंत्र है, ह्रीं क्लीं एम सिद्धिये नमः, ओम सिद्धिदात्री देव्य नमः। माँ का जो महामंत्र है, ओम ह्रीं श्रीं ओम सिद्धिदात्री देव्य नमः दुर्गाय नमः। इस मंत्र का भी आप कम से कम एक सौ आठ बार आपको जप करना है, तब जाकर आपकी पूजा संपूर्ण होगी। इसके बाद हम आपको बताते हैं कि इस दिन क्या खास उपाय करके आप अपने सारे ग्रहों को अपने नियंत्रण में कर सकते हैं। क्या है खास इसकी पूजा विधि। देखिए, सबसे पहले आपको घी की चौमुखी दीपक जलाना है, कमल या लाल फूल देवी को अर्पित करना है। क्रम से आपको जो चीज़ें मैं बता रहा हूं इनको देवी को अर्पित करना है। मिश्री आपको अर्पित करना है मून के लिए, गुड़ या पान का पत्ता शन या सूरज के लिए अर्पित करना है, हरी सौंफ आपको मरकरी या बुध के लिए अर्पित करना है, केला जुपिटर बृहस्पति के लिए अर्पित करना है और दही शुक्र ग्रह के लिए आपको देवी को अर्पित करना है। घी आपको शनि ग्रह के लिए देवी को अर्पित करना है, गुड़ मार्स यानी मंगल ग्रह के लिए देवी को अर्पित करना है। इन चीज़ों को क्रम से आप अर्पित करें और उसके बाद देवी से नौ ग्रहों की शांति के लिए प्रार्थना करें। निश्चित रूप से आपके ज़िंदगी में जो नौ ग्रह है उनसे संबंधित कोई समस्या आपकी ज़िंदगी में है उसका शांति और उसका आपको जो एक समाधान मिल जाएगा। अब हम आपको बताते हैं कि माँ देवी की क्या है खास पूजा विधि। देखिए, माँ के समक्ष दीपक जलाएं, माँ को नौ कमल के फूल या लाल फूल अर्पित करें। इसके बाद माँ को नौ तरह के खाद्य पदार्थ भी अर्पित करें। माँ के बताए मंत्र, जो मंत्र मैंने आपको बताए हैं, इसका कम से कम आपको एक से आठ बार जप करना है। इसके साथ साथ अर्पित किए हुए फूल को लाल वस्त्र में लपेट करके रख लें। पहले निर्धन को भोजन कराएं, इसके बाद स्वयं भोजन करें। अब हम आपको बताते हैं कि हवन का क्या है खास विधि, लेकिन उसके पहले हम आपको बताते हैं कि माँ को क्या खास भोग लगाना है। देखिए, माँ सिद्धिदात्री को कमल के फूल अति प्रिय है। इनको कम से कम नौ फूल अर्पित करने चाहिए। अगर आपके पास नौ फूल नहीं है तो आपको एक एक फूल एक फूल ले लीजिए, उसको आप पानी में डुबो डुबो कर आप उसको कम से कम नौ बार चढ़ा दीजिए। नौ तरह के खाद्य पदार्थ भी देवी को अर्पित करना अति आवश्यक है।
अब इस दिन आप हवन भी करते हैं। हवन का क्या है खास विशेष विधि और इसका क्या है विशेष मंत्र। देखिए, दुर्गा पूजा में इस तिथि को विशेष हवन किया जाता है। हवन करते वक्त सभी देवी देवताओं के नाम से हवि या आहुति देनी चाहिए। बाद में माता के नाम से भी आहुति देनी चाहिए। देवी के जो बीज मंत्र है ओम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे नमो नमः, इससे कम से कम 108 बार आहुति देनी चाहिए। दुर्गा सप्तशती के सभी श्लोक मंत्र रूप में हैं, अतः सप्तशती के सभी श्लोक के साथ भी आप चाहे तो आहुति दे सकते हैं। हवन में जो भी प्रसाद चढ़ाया जाता है उसे समस्त लोगों में बांट देना चाहिए। अब क्या है खास हवन विधि। देखिए, नवमी के दिन नवरात्रि की पूर्णता के लिए हवन किया जाता है। नवमी के दिन पहले पूजा करें, फिर हवन करें। हवन सामग्री में जौ और काला तिल मिलाए। इसके बाद कन्या पूजन करें। कन्या पूजन के बाद संपूर्ण भोजन का दान कर दें। अब हम आपको बताते हैं कि किस चीज़ का हवन करने से क्या आपको लाभ मिलता है, यानी कि किस चीज़ से हवन करने से क्या आपको फल मिलता है। देखिए, आर्थिक लाभ के लिए मखाने और खीर से हवन करना चाहिए। कर्ज मुक्ति के लिए राई से हवन करना चाहिए। संतान संबंधी समस्याओं के लिए माखन मिश्री से हवन करें। ग्रह शांति के लिए काले तिल से हवन करें और सर्व कल्याण के लिए काले तिल और जौ से हवन करना चाहिए। अब हम आपको बताते हैं कि नवरात्रि के इस खास दिन आपको पूजा का क्या फल मिलता है। देखिए, माँ सिद्धिदात्री के अंदर सभी देवियां समाहित है। अगर नवरात्रि में केवल इन्हीं की पूजा कर ली जाए तो संपूर्ण नवरात्रि का फल आपको मिल जाता है। इनकी पूजा से अपार वैभव और धन की प्राप्ति होती है। साथ ही इनकी उपासना से व्यक्ति को समस्त सिद्धियां भी मिल जाती है। माँ के इस स्वरूप की उपासना करने से व्यक्ति ग्रहों के दुष्प्रभाव से भी बच जाता है। अब हम आपको बताते हैं कि इस दिन क्या है खास कन्या पूजन की विधि। देखिए, नौवीं तिथि के दिन कन्या पूजन का खास महत्व है। दो वर्ष से लेकर दस वर्ष तक की कन्या की पूजा का विधान किया गया है। अलग अलग उम्र की कन्या देवी के अलग अलग रूप को बताती है। कन्या पूजन के लिए सबसे पहले आपको घर जाकर उन्हें आमंत्रित करें, फिर सुबह प्यार से हाथ जोड़कर उन्हें अपने घर में प्रवेश कराएं। घर में कन्याओं के प्रवेश के दौरान जय माता दी, जय माता दी की जयकार लगाएं। कन्याओं को साफ आसन पर बिठाएं और उन्हें पैर धोएं। उनके माथे पर रोली या कुमकुम का टीका लगाएं।
इसके साथ साथ कन्याओं के हाथों में मौली बांधे, सभी कन्याओं को घी के दीपक दिखाकर आरती उतारे। आरती के बाद कन्याओं को पूरी, हलवा और चने की प्रसाद खिलाएं। कन्याओं को बिना टोके उन्हें खिलाना चाहिए। भोग के बाद कन्याओं को भेंट और उपहार दें। आखिर में उन्हें पैर छूकर घर के बाहर तक जाकर विदा करें। इस तरह से आपकी कन्या पूजन संपूर्ण होगी। तो मैंने आज आपको बताया कि नवरात्रि के आखिरी दिन किस तरह से आपको पूजा करना है, किस तरह से हवन करना है, कैसे कन्या पूजन करनी है और किस तरह से आप नौ ग्रह को अपने अंदर या आप उसको नियंत्रित कर सकते हैं। इसके साथ साथ मैंने आपको एक खास मंत्र बताया जिसकी जप करके आप अपार धन की स्वामी बन सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी अपनी ज़िंदगी में इन चीज़ों का लाभ लेकर के अपनी ज़िंदगी को सुलभ बना सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।